हेलो मेरे योद्धाओं, कैसे हैं आप सब? I hope पढ़ाई अच्छी चल रही होगी, एग्जाम नज़दीक है। आज हम अपनी सेकंड शिफ्ट देखेंगे, नेक्स्ट शिफ्ट देखेंगे, थर्ड शिफ्ट दो, जो 2 जुलाई को हुई थी। और उससे पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, बहुत सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में पूछ रहे हैं पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो बच्चों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा पीडीएफ्स का, वहाँ से आप ले सकते हैं। ठीक है, चलो <clears throat> क्वेश्चन देखते हैं हम। Passengers started behaving violent when they were asked to leave the bus station. तो बच्चों इस सेंटेंस में जो गलती है वो इस पार्ट में गलती है, वायलेंट। ये बिहेव देखो क्या है, ये बिहेव एक्शन वर्ब है, एक एक्शन है, है ना। और किसी भी काम को करने का मैनर, तरीका जो बताता है वो बताता है एडवर्ब। ठीक है, जैसे उसने बहुत पेशेंटली प्रॉब्लम को सॉल्व किया, उसने बहुत कामली मेरी बात को सुना, उसने मुझसे बहुत पोलाइटली बात करी, तो इन सभी में चीज़ों को करने का मैनर है पेशेंटली, कामली, पोलाइटली। वो गाड़ी बहुत तेज चलाता है, तो इसमें तरीका क्या है गाड़ी चलाने का, तेज। ठीक है, <clears throat> तो यहाँ पर भी वायलेंट जो वर्ड है बच्चों वो एडजेक्टिव है, मुझे चाहिए एडवर्ब, तो ये गलत हो गया। इसकी एडवर्ब फॉर्म क्या होगी, देखो आंसर आपका होगा थर्ड, यहाँ पर एल वाई लगना चाहिए, वायलेंट की जगह होना चाहिए वायलेंटली। तो बिहेव कैसे किया, वायलेंटली, क्योंकि एडवर्ब चाहिए हमें। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। We took an ice and applied it on the wound. Wound का मतलब है घाव। हमने एक बर्फ ली, एक बर्फ ली और उसको घाव पर अप्लाई करा। तो बच्चों अगर आप लोगों ने नाउन को बहुत अच्छे से पढ़ा है तो कुछ चीजें ऐसी है जिन्हें मैं काउंट नहीं कर सकती। <clears throat> ठीक है, अब जैसे आइस है, आइस को आप एन आइस नहीं लिख सकते, आप इसको गिन नहीं सकते क्योंकि एक अनकाउंटेबल नाउन है। आप इसको ये तो कह सकते हो, जैसे आपने कह दिया a thick sheet, a thick sheet of ice, ऐसा कह सकते हैं, ये ठीक है। या फिर अ पीस ऑफ आइस बोल सकते हैं, अ पीस ऑफ या शीट ऑफ, पीस या शीट ऑफ आइस कहते हैं। ठीक है, बहुत सारी इस तरह की नाउन्स है बच्चों। देखो आप बोलते हैं a piece of, a piece of news कह सकते हैं, एडवाइस कह सकते हैं, ठीक है, फर्नीचर कह सकते हैं, ओके, इंफॉर्मेशन कह सकते हैं। तो वैसे तो अलग-अलग नाउन्स के लिए हमारे पास अलग-अलग वर्ड्स हैं काउंट करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप बात करते हैं बालों की, बालों की या फिर घास की, उसके लिए आप यूज कर सकते हैं जैसे अ ब्लेड, अ ब्लेड या स्ट्रैंड ऑफ, अ ब्लेड या स्ट्रैंड ऑफ हेयर, या ग्रास। तो देखो बालों को भी आप नहीं गिन सकते ऐसे, हेयर, ठीक है, हेयर जो है एक मास नाउन है, गिन नहीं सकते इसको। कुछ जगह है जहां पर आप बालों को गिनते हैं, लेकिन तब जब वो अपने समूह से हट जाती है। जैसे आपने कहा कि उसके सूप में दो बाल थे, उसकी जैकेट पर एक बाल था, अब वो अपने ग्रुप से हट गया, मास से हट गया, तो गिन सकते हैं, अदरवाइज नहीं। ग्रास के लिए आप ब्लेड और स्ट्रैंड का यूज कर सकते हैं, उसकी एक पूरी वायर, ठीक है, तो <clears throat> एक पीस के लिए आप यूज कर सकते हैं। और इतना याद नहीं भी हो तो जहां आपको याद नहीं है वहां सबके साथ पीस ऑफ चलता है। पीस कॉमन वर्ड है, सबके साथ चलता है। तो गलती भाई हमने किस पार्ट में कर दी, फर्स्ट में, क्योंकि मैं इसको एन लगा के गिन नहीं सकती, ठीक है। आंसर हो जाएगा आपका वन। नेक्स्ट देखते हैं, since the little girl answers a few questions her parents say that she is too intelligent. इस सेंटेंस में बच्चों गलती जो है बहुत ही बारीक गलती है, यहाँ पे एरर है टू में, टू, ठीक है। अब देखो अगर मैं आपसे बात करूं कि टू जो वर्ड है वो नेगेटिव सेंस देता है, ठीक है, नेगेटिव मीनिंग देता है, उतना जितना नहीं होना चाहिए, ओके, मतलब ये अनप्लीजेंट सेंस देता है। फॉर एग्जाम्पल आपने कहा the tea is very sweet, और आपने सेकंड सेंटेंस में लिया the tea is too sweet, ठीक है। अब ये डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में यूज होंगे। मैं, किसी ने मुझे चाय पिलाई, मैंने एक सिप ली, मैंने कहा हम्म टी इज वेरी स्वीट, बहुत अच्छी है, बहुत मीठी है, बढ़िया है। लेकिन मैंने एक सिप लेते ही और मैंने कहा the tea is too sweet, I can not drink it, it means उतनी मीठी है जितनी नहीं होनी चाहिए, नेगेटिव सेंस में, ठीक है। आपने कहा it is too hot here, इतनी गर्मी है जो आपसे बर्दाश्त नहीं हो रही। मैंने कहा ये चैप्टर बहुत आसान है, तो आप बोलेंगे this chapter is very easy, बड़ा अच्छा है, मुझे अच्छा लग रहा है, बड़ा आसान चैप्टर है, मैं इसे जल्दी से पढ़ लूंगी। लेकिन एक यूपीएससी के एस्पिरेंट को एक ऐसा चैप्टर जो उसे पढ़ना है और वो बड़ा आसान है उसके लेवल के अकॉर्डिंग, तो क्या बोला जाएगा, this chapter is too easy for a for for a UPSC student, ठीक है। तो टू इजी मतलब उतना आसान जितना नहीं होना चाहिए। वह यूपीएससी वाले स्टूडेंट के लिए इतना आसान चैप्टर ठीक नहीं है, थोड़ी डिफिकल्टी लेवल को मेंटेन करना होगा, ठीक है। तो ये नेगेटिव सेंस देगा। तो अगर उसके पेरेंट्स उसकी तारीफ करते हैं तो टू थोड़ी लगाएंगे, नेगेटिव सेंस हो गया ये तो। इसलिए जो गलती है बच्चों किस पार्ट में है, यहाँ पर शी इज टू इंटेलिजेंट, ठीक है, शी इज वेरी इंटेलिजेंट तो हो सकता है, टू नहीं हो सकता। नेक्स्ट है it is difficult to live in the societal expectations when one has fewer resources. मतलब डिफिकल्ट के साथ में ना टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, मतलब इन्फिनेटिव नहीं आता, ठीक है, ये इन्फिनेटिव है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। डिफिकल्ट के साथ नहीं आता, डिफिकल्ट डिफिकल्ट के साथ चलता है जेरंड। जेरंड का मतलब हो गया है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी। ये अपने आप में बड़े डीप टॉपिक्स हैं, बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इन्फिनेटिव, जेरंड, पार्टिसिपल, ठीक है। तो डिफिकल्ट के साथ जेरंड चलता है, तो it is difficult living in the societal expectations. तो यहाँ पर आना चाहिए लिविंग, टू लिव नहीं आएगा, लिविंग आएगा, ठीक है। चलिए, किस पार्ट में एरर है हमारे? फर्स्ट पार्ट में एरर है, ठीक है, ए ए पार्ट में एरर है, आंसर हो जाएगा लिविंग। वैसे देखो कुछ वर्ब्स मैं आपके लिए लिख देती हूँ, यहाँ लिखी है मैंने, अबहोर है, एडमिट है, अलाउ है, अप्रिशिएट है, अवॉइड है, be worth, can't help, enjoy, keep, mention, mind, postpone और सजेस्ट। इन सभी के बाद में बच्चों क्या आता है? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, ठीक है, ये यहाँ पर आएगा। अगर आपको इनके बाद में कहीं पर भी टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दिखता है तो वो एरर है। जैसे बी वर्थ आप कहते हैं ना, जैसे आपने बोला movie, the movie is worth, तो वर्थ के बाद में क्या आएगा? वर्थ वॉचिंग, आईएनजी फॉर्म आएगा, ठीक है। जैसे आपने बोला यहाँ पे माइंड वर्ड है, आपने कहा कि would you, would you mind shifting, would you mind shifting a bit please, थोड़ा सा खिसकेंगे आप, ठीक है, would you mind shifting a bit please. देखो माइंड के बाद क्या आया? शिफ्ट, शिफ्टिंग आ गया। जैसे कहीं सोफे पे आपको दिख रहा है चार लोगों की जगह और तीन लोग फैल फैल के बैठे हैं, आप वहां पर कह सकते हैं would you mind shifting a bit please, थोड़ा खिसकेंगे आप प्लीज, ठीक है, आपको बुरा तो नहीं लगेगा। अवॉइड, ठीक है, avoid drinking alcohol, he has avoided drinking alcohol. तो ओवरऑल आप कितने भी देख लो एग्जाम्पल, सबके साथ यहाँ इन वर्ड्स में क्या आएगा? आईएनजी फॉर्म। इंपॉर्टेंट है, एंजॉय बहुत इंपॉर्टेंट है, कांट हेल्प इंपॉर्टेंट है, अवॉइड, ठीक है, एडमिट, ये सब इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। ये सजेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, पोस्टपोन है, माइंड है, ये बहुत रिपीट होते हैं ये वाले वर्ड्स, ठीक है। डिटेल में आप लोग इस टॉपिक को देख सकते हैं, ठीक है। फिलहाल मैंने ऊपर ऊपर से बताया है। चलो हमारा एक क्लोज टेस्ट है, इसको देख लेते हैं। Question number one, question number one है, चलो पहले पढ़ लेते हैं इसको। Cities are the great heavens. But बच्चों हेवंस होता है एक सेफ प्लेस जहां पर कुछ सुरक्षित रखा जाता है, ठीक है, safe place where something can be protected, जहां पर किसी चीज को संरक्षित रखा जाता है, प्रोटेक्टेड रखा जाता है, ठीक है। तो सिटीज जो है ग्रेट हेवंस हैं किसका भाई? नॉलेज, कल्चर और सोशल लाइफ का। वो कह रहे हैं कि चाहे आप नॉलेज की बात ले लो, हमारी संस्कृति की बात ले लो या सामाजिक जीवन की बात ले लो, ये सब सुरक्षित है शहरों में। शहरों की बात कर रहे हैं कि ये सुरक्षित है, ठीक है। वाइब्रेंट कल्चर्स, ठीक है, वाइब्रेंट का मतलब है काफी एंथुजियास्टिक, काफी exciting. Exciting cultures are found in cities. बहुत वाइब्रेंट डायनामिक कल्चर मिलता है सिटीज में। क्यों? Because it takes a dash population. कैसी पॉपुलेशन भाई? To support museums, concert halls, sport teams and night life districts. कैसी पॉपुलेशन चाहिए? अ, किसको सपोर्ट करने के लिए म्यूजियम्स होते हैं सिटी में, कॉन्सर्ट हॉल्स होते हैं, स्पोर्ट्स, अ, टीम्स होती हैं, नाइट लाइफ डिस्ट्रिक्ट होते हैं, इन सबको सपोर्ट करने के लिए कैसी पॉपुलेशन चाहिए? देखो स्मॉल नेगेटिव वर्ड है, लेजी भी नहीं चाहिए, डम भी नहीं चाहिए, लार्ज पॉपुलेशन चाहिए ताकि इन सब चीज़ों को सुरक्षित रखा जा सके, इन सब चीज़ों को एक पुश मिल सके, है ना। अब रही बात देखो डम की, डम जो है ना स्टूपिड भी होता है और गूँगा भी होता है। डम का एक मतलब क्या है? स्टूपिड, और दूसरा इसका मतलब है गूँगा। डीफ एंड डम कहते हैं ना, डीफ तो होता है बहरा और ये है गूँगा। अब स्टूपिड के लिए हमारे पास वर्ड है इडियोटिक है, डोल्टिश है, जो इडियट है, इडियोटिक है, डोल्टिश है, ठीक है। तो डम के लिए, स्टूपिड के लिए हमारे पास ये सारे वर्ड्स हैं ना। ल्यूनेटिक होगा, इनेन होगा, फेचुअस होगा, फेचुअस है, ल्यूनेटिक है, ठीक है, इनेन है, ये सारे वर्ड्स हो जाएँगे स्टूपिड के लिए। ओके, अच्छा एक ईडियम है हमारे पास, as thick as two short planks. अगर आपको कहीं ईडियम दिखता है as thick as two short planks, ये ईडियम है, इसका मतलब क्या होता है? वही स्टूपिड एंड सिली, स्टूपिड कह लो या सिली कह लो। तो स्टूपिड सिली के लिए हमारे पास एक ईडियम है as thick as two short planks. ठीक है भाई, चलो अब जो, अ, लेजी वर्ड है, लेजी जो है वो कैसा है? लैकिंग एनर्जी, इसके अंदर कोई एनर्जी नहीं है, लैकिंग एनर्जी, आलसी है, कामचोर है, थका हारा है, इन सब सेंस में आप लेजी को ले सकते हो। देखो आप लोगों की सहूलियत के लिए सारे वर्ड्स यहाँ लिखे हुए हैं। जो लेजी है ना बच्चों, अनविलिंग टू वर्क और यूज एनर्जी, मतलब वो इच्छा ही नहीं है उसके अंदर कि वो काम करे, आलसी है, कामचोर है, एनर्जी को यूज नहीं करना चाहता, तो वो कौन है? आइडल है, इंडोलेंट है, स्लॉथफुल है, इनएक्टिव है, कोई एक्टिविटी नहीं कर रहा है, इनर्ट है, पैसिव है ना, लेथार्जिक है, टॉर्पिड, इनर्वेटेड। इनर्वेटेड मतलब क्या पढ़ा था? ड्रेन्ड, ड्राउजी। इनर्वेटेड मीन्स पूरी तरीके से एग्जॉस्ट कर लिया। मैंने कहा इस भरी धूप ने मेरी पूरी एनर्जी चूस ली है, तो it has enervated me, means now I am not able to Regain my energy and work, मतलब मैं एनर्जेटिक फील नहीं कर रही हूँ, बहुत कमजोर फील कर रही हूँ, तो इनर्वेटेड हो गया। जिस किसी ने कहा कि दो घंटे के कड़ी एक्सरसाइज के बाद, जिम में जो दो घंटे के लिए बहुत स्ट्रेनुअस एक्सरसाइज करी उसने, इट हैज इनर्वेटेड मी, उसने मेरी पूरी एनर्जी को ड्रेन कर लिया है। लैकेडेसिकल होगा, स्लगिश होगा। ये सब आलस से भरे हुए हैं, कामचोर हैं, लेजी हैं। इन सब का ऑपोजिट क्या है? एनर्जेटिक, जो बहुत चीयरफुल रहते हैं, एक्टिव रहते हैं, लाइफ रहते हैं। ये जील से बनाए बच्चों, जेलस नहीं है, ये जेलस है, ठीक है, जील से बनाए, एंथुजियास्टिक हैं, डायनेमिक है, एनिमेटेड है, स्पिरिटेड हो जाएंगे, विगरस हो जाएंगे। सारे वर्ड्स नहीं लिखे हैं क्योंकि सब हमने वोकैबुलरी की क्लास में देखे हुए हैं, ठीक है। अच्छा, ईडियम क्या है इसके लिए? Full of vim and vigour, ये भी क्या है? फुल्ली एनर्जेटिक एंड चीयरफुल। और फुल ऑफ बीन्स मतलब वही एनर्जेटिक, चुस्त फुस्त एंड चीयरफुल, ठीक है। बच्चों जरा एक बार इधर देखो, यहाँ पे आपको एक वर्ड दिख रहा है इंडोलेंट। ये इंडोलेंट है तो जरा कनेक्ट करेंगे आप, इंसोलेंट क्या होता है? क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे केवल एक डी और एस का ही डिफरेंस है। ऐसे शब्दों को याद करोगे तो लिंक जल्दी बनेगा। ये तो है इंडोलेंट आलसी, ये है इंसोलेंट, ये इंसोलेंट है। ध्यान से देखो ये स्लगिश है, तो फिर स्नॉबिश क्या होगा? स्नॉबिश क्या होगा, है ना। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि इंसोलेंट और स्नॉबिश दोनों का मतलब होता है रूड और घमंडी, रूड घमंडी, जो डिसरेस्पेक्ट करते हैं लोगों का, तो क्या आप इन दोनों वर्ड्स को supercilious, arrogant, haughty, hubristic, conceited, imperious, impertinent, narcissist, egoist, इन सब की लिस्ट में रख सकते हो? क्योंकि ये कैसे हैं? रूड है, इम्पर्टिनेंट है, मतलब ये बड़े लोगों की या फिर जिनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए उनकी अवहेलना करते हैं, तो अवहेलना करते हैं तो क्या करते हैं? डिफायंस करते हैं। डी ई एफ वाई तो हो गया अवहेलना करना, और उसकी नाउन बन गई defiance, D E F I A N C E, ठीक है। इस तरीके से शब्दों को कनेक्ट करना शुरू करो। स्नॉबिश है, स्नियरिंग है, स्नियरिंग भी इसी में आ जाएगा, ठीक है, एरोगेंट। चलो आगे चलते हैं। तो इसका आंसर हो गया आपका लार्ज, कि भाई लार्ज पॉपुलेशन चाहिए सिटीज में म्यूजियम्स और इन सबको सपोर्ट करने के लिए, है ना। सिटीज ऑल्सो ऑफर, सिटीज और क्या ऑफर करती हैं? रिच सोशल अपॉर्चुनिटीज, ठीक है, सामाजिक अवसर प्रदान करती हैं शहर, cities. People in rural areas, अब रूरल एरिया की बात कर दी गाँवों की, कि गांव में जो लोग होते हैं ना, enjoy only limited social opportunities, उनके पास सोशल अपॉर्चुनिटीज लिमिटेड होती हैं, because dash the small local population. ये पूरा का पूरा नाउन फ्रेज है बच्चों, ये पूरा नाउन फ्रेज है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? Because of, O double F नहीं ओ एफ। किसकी वजह से भाई? स्मॉल लोकल पॉपुलेशन की वजह से उनके पास अपॉर्चुनिटीज भी लिमिटेड होती हैं। सिटी ड्वेलर्स, अब जो ड्वेलर्स होते हैं हमने पहले भी पढ़ा है, जो ड्वेलर्स हैं वो क्या है? वही रेजिडेंट है, निवासी है ना, तो वो वहाँ के रेजिडेंट है और हैबिटेंट है, हैबिटेंट है और इनहेबिटेंट है, दोनों ही हो जाएंगे, ठीक है। और ड्वेलर तो यहाँ लिखा हुआ है ही, डोमिसाइल, ठीक है, नेटिव है वहाँ के रहने वाले, और क्या है, एबोरिजिनी है, ठीक है। ये सारे वर्ड्स हैं रहने वाले वहाँ पे, ठीक है, नेटिव है। और आप एक डेनिजन वर्ड याद रखिए, डेनिजन निवासी, ये सब निवासियों के लिए आ रहे हैं ये सारे वर्ड्स, ठीक है। चलो तो अब हम इसको पढ़ते हैं। City dwellers can choose their friends, जो शहरों में रहने वाले लोग हैं वो अपने दोस्तों को, मेट्स, अपने साथियों को चुन सकते हैं from among a large number of people, क्योंकि वहाँ की पॉपुलेशन वैसे ही लार्ज है, बहुत सारी है, तो उसमें से चुन सकते हैं। People of dash interest and inclination, inclination है झुकाव, पसंद, कि भाई सिमिलर, कैसी सिमिलर पसंद और सिमिलर इंटरेस्ट के लोगों को ढूंढ सकते हैं। तो सिमिलर ही तो ढूंढोगे ना, ताकि वो झुंड बनाकर एक दूसरे के साथ जा सके, है ना। तो देखो जो वेस्टफुल है, जो वेस्टफुल है वो क्या है, खर्चीला और फिजूल खर्ची करने वाला है ना। वेस्टफुल हो गया आपका खर्चीला, फिजूल खर्ची करने वाला, ठीक है। इसके लिए अपने पास वर्ड्स है काफी सारे हैं, प्रोडिगल है, केयरलेस है, रेकलेस है। ये कैसा है भाई, ये रेकलेस है, केयरलेस है, क्योंकि अंधाधुंध पैसा खर्च करता है, ठीक है, और केयरलेस है। लिख दिए मैंने, मैं सारे वर्ड्स आगे अभी आपको बता दूंगी। डिक्लाइनिंग का मतलब क्या है, ड्विंडल, ठीक है, ड्विंडल, डिक्रीज और वेन, कम होना, ड्विंडल हो गया, डिक्रीज हो गया, ठीक है, वेन हो गया। वेन मतलब भाई कम होना। जैसे मान लीजिए मैंने कहा जैसे जैसे प्रोग्राम खत्म होने वाला था, बच्चों का एंथुजियाज्म, बच्चों की एनर्जी धीरे धीरे कम होने लगी, तो आप कह सकते हैं the energy of the children started waning at the end of the function, ठीक है, वेन कम होने लग गई, ठीक है भाई। तो ये तो हो गया आपका डिक्लाइन, कम होना। जो नेक्स्ट वर्ड है feign, F E I G N, इसका मतलब होता है स्टूडेंट्स प्रिटेंड करना। प्रिटेंड करना मतलब बहाना करना। कैसे कि you want to avoid going somewhere और you want to avoid attending a party, तो आपने बहाना कर दिया मेरे सर में दर्द है, मुझे बुखार हो रहा है इसलिए मैं कहीं जा नहीं पा रहा हूँ। तो किसी काम को टालने के लिए जब आप बहानेबाजी करते हैं उसको कहा जाता है feign, F E I G N, ठीक है। आंसर हो गया हमारा सिमिलर, क्योंकि वो जो लोग हैं यहाँ पे जो निवासी है वो सिमिलर इंटरेस्ट और सिमिलर झुकाव के इंटरेस्ट के लोगों को ढूंढेंगे और एक साथ झुंड बनाकर कहीं जाएंगे, है ना। तो सेंस दे रहा है आपको। यहाँ मैंने सारे वर्ड्स लिख दिए हैं बच्चों वेस्टफुल। अच्छा जो वेस्टफुल है ना वो किसी भी रिसोर्स का, it is not only about spending money, आपके पास जो भी रिसोर्सेज हैं, जैसे आपके पास खूब भर भर के ईश्वर ने आपको दे रखा है खाना पीना और आप उसको वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, आप कदर नहीं कर रहे हैं उसके, तो भी वेस्टफुल हैं। पैसा बहुत खर्च कर रहे हैं तो भी वेस्टफुल हैं, ठीक है।
आप अननेसेसरीली गाड़ियां खरीद रहे हैं तो भी वो फिजूल खर्ची है। तो एक्स्ट्रावेजेंट यूज ऑफ रिसोर्सेज, फिजूल खर्ची करना, तो क्या क्या हो गए? प्रोडिगल है, प्रोफ्लिगेट है, इम्प्रूडेंट। देखो ध्यान से, अपन ने प्रूडेंट वर्ड को बहुत बार पढ़ा है। जो प्रूडेंट होता है ना वो कैसा होता है? खाली प्रूडेंट, खाली प्रूडेंट होता है केयरफुल, लेकिन ये तो केयरलेस है, लापरवाही से पैसे खर्च कर रहा है, तो ये देखो केयरलेस है, रेकलेस है। स्क्वैंडर है, पानी की तरह पैसे बहाता है, स्पेंड थ्रिफ्ट, खूब खर्चा करता है, ठीक है। और इम्प्रोविडेंट। अब एक बात देखो, ये प्रोविडेंट है, खाली प्रोविडेंट को देखना एक बार, प्रोविडेंट फंड कौन, प्रोविडेंट फंड में पैसे कौन जमा करा पाएगा? जो सेविंग करेगा, जो कम खर्चा करेगा। तो ये तो है इम्प्रोविडेंट, और ये क्या हो गया यहाँ पर, ये लिख रहा, ये क्या है, आ, ये तो प्रूडेंट है, प्रोविडेंट आप लिख लें यहाँ पे, है ना, यहाँ पर आ जाएगा प्रोविडेंट। ये प्रोविडेंट है मतलब ये केयरफुल है, और ये कैसा है? इम्प्रोविडेंट, ये तो खूब पैसे खर्च करता है। इनका ऑपोजिट क्या हो जाएगा? जो बहुत सोच समझ के पैसे खर्च करते हैं, बहुत कम पैसे, मतलब किफायती है ना, किफायती, तो वो फ्रूगल है, वो केयरलेस है, ये केयरफुल है, ठीक है। ये कैसा है? यहाँ पर आ जाएगा इम्प्रूडेंट, ये इम्प्रूडेंट है तो ये प्रूडेंट है, ये इकोनॉमिकल है, पार्सिमोनियस है, प्रोविडेंट है, वो इम्प्रोविडेंट है, ये प्रोविडेंट है। अनजेनरस, देखो जो जनरस है ना वो उदार है, खूब खूब ले लो आप उससे, कुछ भी ले लो, ठीक है, दिल खोल के पैसा खर्च करता है, लेकिन ये कैसा है? अनजेनरस। ये एब्स्टीमियस, स्क्रिम्प और टाइट फिस्टेड क्या है? जैसे मान लीजिए किसी ने कहा कि उन लोगों ने अपनी अपना पूरा जीवन इस तरह से जिंदगी को जिया है कि उनके पास मान लो पूरे दिन में दो ही चपाती होती थी, पांच ही चपाती होती थी, उसी में से उनको अपना पेट भरना पड़ता था। मान लीजिए कोई तीन चार दोस्त हैं, बोले आज इतना पैसा नहीं है और एक ही बॉटल है शराब पीने के लिए, इसी में से सबको <laughs> प्रसाद के तौर पे पीना पड़ेगा, तो वो शराब की बॉटल है, तो किस तरीके से पिया होगा उन्होंने? एब्स्टीमियस, थोड़ा थोड़ा करके, ठीक है, स्क्रिम्प मतलब बहुत कम था वो अमाउंट, उसी में से सबको लेना पड़ा। तो वो सब क्या है, मतलब एक्स्ट्रावेजेंट यूज नहीं हो पाया रिसोर्सेज का, और आपकी फिस्ट टाइट है मतलब मुट्ठी टाइट है, आप सोच समझ के पैसा खर्च करते हैं, ठीक है। चलो बच्चों यहाँ से एक वर्ड देखो, ये पार्सिमोनियस है ना, ये पार्सिमोनियस है, ये तो कैसा है? कंजूस है। अब इसी में ना आपके वो माइजरली, निगार्डली, ये सारे वर्ड्स आ जाएंगे। तो पार्सिमोनियस है तो फिर ये देखो ये क्या था, पुसिलेनिमस क्या था, थोड़ी सी मिलती जुलती स्पेलिंग है ना, ये तो पार्सिमोनियस है, ये पुसिलेनिमस है। तो पुसिलेनिमस क्या हो जाएगा? कायर। कायर है तो टिमिड है, नर्वस है, डरता है, कॉन्फिडेंस नहीं है उसके अंदर, टिमरस है, ठीक है, एजी है, ध्यान रखेंगे इन सारे वर्ड्स को, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। We are not likely to abandon the city as a dash institution, but we need to make sure, आगे देखेंगे, make sure that our transport arrangement do not dash the city's other function. अब इन सब बातों को देख कर कि हम केवल फोकस कर रहे हैं वहाँ के कल्चर पे, है ना, कि सिटी में पॉपुलेशन बहुत अच्छी है तो ये एक कल्चरल हब है, तो ऐसा नहीं है कि we are not likely to, likely to मतलब एक्सपेक्टेड टू, We are not expected to abandon, abandon का मतलब होता है लीव, छोड़ देना, लीव हो गया, फोरसेक है, त्याग देना, छोड़ देना, ठीक है, रिलिंक्विश है, ओके, डेजर्ट है, ठीक है। और आपने ईडियम पढ़ा होगा leave somebody, leave somebody in the lurch, L U R C H, किसी को अब्रप्टली छोड़ देना विदाउट एनी हेल्प और रिसोर्सेज, मतलब जब किसी को सबसे ज्यादा जरूरत है आपकी, आपने उसको छोड़ दिया, तो you have left somebody in the lurch, ठीक है। डेजर्ट, डेजर्ट कर दिया, इट मीन्स डेजर्ट कर दिया मीन्स किसी व्यक्ति ने किसी दूसरी महिला के लिए अपने पति और बच्चों को छोड़ दिया, तो डेजर्ट कर दिया, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। We are not likely to abandon the city as a, we are not expected to abandon the city as a कैसा इंस्टीट्यूशन, ऐसा नहीं है कि हम केवल सिटीज को आ, एक एक कल्चरल इंस्टीट्यूशन मानकर छोड़ देंगे, है ना। साइकोलॉजिकल मनोवैज्ञानिक नहीं, एजुकेशनल की तो बात ही नहीं हो रही, रिलीजियस नहीं, कल्चरल। ऐसा नहीं है हमारी बातों से कि हम केवल सिटीज को एक कल्चरल इंस्टीट्यूशन बनाकर छोड़ देंगे, but we need to make sure, लेकिन हम इस चीज को भी सुनिश्चित करते हैं, ये भी सुनिश्चित करने की जरूरत हमें है दैट आवर ट्रांसपोर्ट अरेंजमेंट्स की यातायात अरेंजमेंट जो है ना, do not dash the city's other function. भाई इतने लोग आएंगे जाएंगे, टूरिस्ट आएंगे, तो जो आपका ट्रांसपोर्ट अरेंजमेंट है ना वो क्या ना करे सिटी के अदर फंक्शंस को, क्या ना करे, बूस्ट ना करे या डैमेज ना करे, डैमेज ना करे, है ना, कि उसको खराब ना करे, डिटीरियोरेट ना करे। तो डैमेज का मतलब क्या हो गया भाई, डिटीरियोरेट करना, ठीक है, खराब करना, डिटीरियोरेट, ओके, खराब करना। अब देखो, आप ध्यान से देखोगे बूस्ट, हेल्प और सपोर्ट, ये तीनों मिलते जुलते ही तो वर्ड्स हैं, है ना। सपोर्ट कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं, तो आप क्या कर रहे हो, इंप्रूव, प्रमोट, इनविगरेट, ठीक है, इन तीनों के लिए इंप्रूव कर रहे हो किसी चीज को, बूस्ट कर रहे हो, इनविगरेट कर रहे हो, फैसिलिटेट कर रहे हो, ठीक है, किसी चीज को आप कर रहे हो फैसिलिटेट और एस्केलेट, एलिवेट, असिस्ट कर रहे हो, प्रमोट कर रहे हो, है ना, एस्केलेट कर रहे हो, बढ़ा रहे हो, एलिवेट कर रहे हो, ठीक है, प्रमोट कर रहे हो। सपोर्ट के लिए बच्चों अपने पास में एक नाउन है, नाउन है सकर, ठीक है, S U double C O U R, succour, S U double C O U R, succour का मतलब है असिस्टेंस या सपोर्ट, नाउन है ये, ठीक है, सहायता के लिए वर्ड आ रहा है। आंसर हो जाएगा आपका डैमेज, कि हम इस चीज को भी मेक श्योर कर रहे हैं कि ये जो ट्रांसपोर्ट अरेंजमेंट्स है वो सिटी के अदर फंक्शंस को डैमेज ना करे, खराब ना करे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Then I unfurl the Indian tricolour, तिरंगे की बात हो रही है बच्चों यहाँ पे, और अनफर्ल्ड का मतलब होता है, अनफर्ल्ड मतलब ओपन करना। क्या ओपन करना? अगर कोई चीज ऐसे गोल गोल घूमी हुई है, राउंड शेप में गठरी बनी हुई है उसकी, तो उसको खोलना, ठीक है। तो आपने क्या किया, देन आई ओपन, भाई कोई चीज कर्ल्ड है, रोल्ड है, उसको खोल दिया। तो I open the Indian tricolour, तिरंगे को खोला। एंड अब देखो यहाँ पे गलती क्या है, अगर ये आपका वर्ब की सेकंड फॉर्म है तो ये यहाँ पे कीप कैसे हो जाएगा, ये गलत हो गया। यहाँ पे भी मुझे वर्ब की सेकंड फॉर्म ही चाहिए, ठीक है। अलॉफ्ट का मतलब होता है बच्चों इन दी एयर, ठीक है, और मैंने ट्राई कलर को छोड़ दिया in the air at the roof of the world. तो देखो मुझे यहाँ वर्ब की सेकंड फॉर्म चाहिए, सेकंड फॉर्म चाहिए तो आईएनजी आ नहीं सकता है ना। अब हेल्ड और होल्ड में से क्या आएगा, तो अपने को यहाँ ये पता होना चाहिए कि होल्ड, हेल्ड, हेल्ड ऐसे होती है इसकी first second third form. Hold, held, held, held verb की सेकंड फॉर्म है इसलिए आंसर हो जाएगा टू, ठीक है, हेल्ड। नेक्स्ट देखते हैं, she was known for her refined manners. तो बच्चों रिफाइंड का मतलब होता है एकदम शुद्ध, ठीक है, एकदम शुद्ध, जिसमें से मिलावट को दूर कर दिया गया हो, ठीक है, शुद्ध एकदम मिलावट को दूर कर दिया। जैसे आप कहते हैं ना रिफाइंड ऑयल होता है, रिफाइंड शुगर होती है, रिफाइंड सॉल्ट होता है, मतलब वो अपने क्रूड फॉर्म में नहीं है, कच्चा नहीं है। जैसे कहीं से तेल निकाला वो कच्चा है, अब उसमें कुछ केमिकल प्रोसेस को किया गया और उसकी सारी अशुद्धताओं को हटा के उसे शुद्ध बना दिया। तो इसका पूछा है हमसे रिफाइंड का एंटोनिम, ऑपोजिट। तो ये रिफाइंड है, ये क्रूड है, ये तो एकदम कैसा है, अशुद्ध है, ये तो जैसा था नेचुरल, भाई क्रूड है वो नेचुरल है ना, ये तो नेचुरल है, इसमें अभी कोई केमिकल प्रोसेस नहीं की गई है, नेचुरल स्टेट में है। जो एलिगेंट होता है बच्चों वो अट्रैक्टिव होता है, ठीक है, बहुत अट्रैक्टिव और ब्यूटीफुल के सेंस में आता है ये। जो श्रूड है वो कैसा है, काफी चालाक है, धूर्त है, इसलिए आप वो सारी लिस्ट सेगेशियस वाली, सेगेशियस है, जुडिशियस है, ठीक है, और अपने पास वर्ड थे श्रूड, एस्ट्यूट, ये लोग कैसे हैं, आर्टफुल हैं, कनिंग है। आर्टफुल मतलब धूर्त, चालाक, ठीक है, और कनिंग है, ये सारे वर्ड्स आ जाएंगे यहाँ पे। एस्ट्यूट है, ओके, सेगेशियस। बच्चों ध्यान रखना, देखो ये सेगेशियस है, आपको कहीं वर्ड दिखता है सेलेशियस, है ना, ये तो है सेगेशियस, इसमें जी आ रहा है, इसमें एल आ रहा है, तो ये कैसा है, ये तो लीचरस है। ये कैसा है भाई, ल्यूड है, एल ई डब्ल्यू डी, ठीक है। लेस्किवियस है, कैसा था ये, a person who is who is in who is very much desirous of indulging in sexual activities, कामुक है, ठीक है, सेक्सुअल एक्टिविटीज में लिप्त रहता है। तो ये कैसा है भाई, विलासितापूर्ण जीवन जीने वाला। ये सेलेशियस है, लीचरस है, ल्यूड है, लेस्किवियस है, निफेरियस है, इविल है, ये सारे वर्ड्स हो जाएंगे। ये सेगेशियस है, ठीक है। अब ब्रूड का मतलब होता है ऑफ स्प्रिंग, यंग बर्ड और चिल्ड्रन, यंग बर्ड और चिल्ड्रन, ठीक है, या तो इंसानों के बच्चों को या पक्षियों के बच्चों को ब्रूड कहते हैं। आप ऑफ स्प्रिंग लिख सकते हैं इसके लिए, संतानों के लिए ऑफ स्प्रिंग, ठीक है। तो अपना रिफाइंड का एंटोनिम हो जाएगा क्रूड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रवि इज, मुझे यहाँ पे होमोनिम का ये क्वेश्चन है और मुझे देखना है क्या आएगा यहाँ पे। तो Ravi is bawled, B A W L E D. बच्चों ये जो वर्ड है ना खाली B A W L, bawl, इसका मतलब होता है शाउट, चिल्लाना, ठीक है। अब शाउट होता है तो इसके लिए हमारे पास वर्ड्स है, देखो बिलो है, ठीक है, येल होता है चीख के लिए, स्क्रीम होता है, स्क्रीम होता है, स्क्रीच होता है, ये सब चिल्लाने के लिए वर्ड्स आते हैं बच्चों। ओके, बॉल्ड को बॉल से याद करो, बी ए डबल एल, किसी चीज को ऐसे गोल बना देना, तो किसी चीज को गोल बना दिया तो it is directly related to ball. B A L E D, भाई ये ना किसी चीज की गठरी होती है, गठरी, जैसे है भूसा है उसकी गठरी हो गई, ठीक है। किसी जैसे मान लीजिए आप बात करें कारपेट है, कारपेट को ऐसे गोल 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 घुमा के हम घर में रख देते हैं, तो किसी भी चीज की गठरी बनाना, ठीक है। एंड बाल्ड बच्चों होता है गंजा, जिसके सर पे बाल नहीं है, ठीक है, गंजा, यही हमारा आंसर होगा। तो रवि क्या है, ये तो दोनों देखो वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, अब गठरी से रिलेट हो नहीं सकता। रवि कैसा है, गंजा है, उसकी डिस्क्रिप्शन दी है आपने। आप साथ साथ बच्चों ये भी याद रखें, अगर आपको कहीं वर्ड दिखता है ना B A double L A D, ballad, ballad होता है अ लव सॉन्ग या पोएम, कोई रोमांटिक गाना या कोई कविता, ठीक है, प्रेम से संबंधित, उस केस में आप यूज करेंगे। चलो बच्चों एक बात और बताते हैं, ये B E double L O W है, अगर आपको वर्ड दिखता है B E double L O W S, इसमें एस आ गया, ये बिलोज है, ये क्या होता है, फूकनी। आप लोग को तो पता होगा, आपने देखा होगा महिलाओं को जब चूल्हे में आग बढ़ानी होती है तो वो फूंकनी से फूंक मारते हैं और वो हवा हवा देते हैं ताकि वो आग जो है वो बढ़ जाती है, ठीक है, तो फूंकनी है। और वहीं अगर बी आई डबल एल, ये सब होमोनिम्स हैं, तैयार कर लेना इनको। अगर आपको ये वर्ड दिखता है B I double L O W, जिसका मतलब होता है लहराना, ठीक है, लहराना, जैसे कर्टेन्स के लिए आप यूज कर सकते हैं, curtains are billowing in the breeze, ठीक है, curtains are billowing in the breeze. तो ये आई है, वो ई है, यहाँ पर यहाँ पर एस नहीं आ रहा, वहां एस आ रहा है, यहाँ आई आ रहा है, ये सारी चीजें याद रखना, ठीक है। अगर आपने कहा जैसे कहीं से इतनी आग कहीं पे लग गई थी कि आग की लपटें ऐसे लहरा रही थी, बाहर को निकल रही थी, तो उस केस में ये वाला वर्ड आ जाएगा। किसी साड़ी का, किसी कपड़े का, किसी कर्टेन का लहराना बिलो आ जाएगा, ठीक है। बच्चों देखो यहाँ पे हमने चीखने के लिए इतने सारे वर्ड्स किए हैं ना, तो इसको छोड़ें क्यों। अगर हमारे पास देखो वर्ड आता है कहीं पर वोसिफरस है ना, और दूसरा वर्ड आता है आपके पास क्लैमरस, क्लैमरस दोनों का मतलब क्या है? डिमांड करना, किसी चीज की डिमांड करना या कंप्लेन करना, डिमांड या कंप्लेंट, ठीक है, इन लाउड वॉइस, जोर जोर से शोर करके, चीख चीख के डिमांड करना किसी बात की, ठीक है, नारे लगाना या फिर कंप्लेंट करना, ठीक है, तो ये सब हो जाएगा आपका वोसिफरस या क्लैमरस। बहुत जोर जोर से डिमांड कर रहे हैं आप, चीख चीख के कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, after a day long trek we were so tired, हम इतना थक गए थे that we were ready to, कि हम बिल्कुल तैयार थे किसके लिए? फेस द म्यूजिक। क्या फेस द म्यूजिक का मतलब होता है to be ready to accept the unpleasant consequences और punishment for whatever wrong you have done. आपने कुछ किया है, आप कहते हैं ना भुगतने के लिए तैयार रहना, तो इसका मतलब है to be ready, to be ready to accept, या तो क्या एक्सेप्ट करना, टू एक्सेप्ट पनिशमेंट और कॉन्सिक्वेंसेस, ठीक है, of something. To be ready to accept punishment और अनप्लीजेंट कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ समथिंग, भुगतने के लिए तैयार रहना। गेट इनटू डीप वाटर, बच्चों गेट इनटू डीप वाटर का मतलब होता है इन ट्रबल, इन डिफिकल्टी, परेशानी में पड़ जाना, है ना। इसके लिए अपने पास एक और है, be in a, be in a tight corner, be in a tight corner, जिसका मतलब होता है वही सेम, परेशानी में पड़ जाना, मुसीबत में पड़ जाना, ठीक है। Go from rags to riches, rags का मतलब होता है बच्चों फटा पुराना, जैसे कपड़ों के लिए अगर आप यूज करते हैं तो फटे पुराने एकदम, है ना, एकदम पुराने फटे। और रिचेस का मतलब हो गया भाई वेल्थ, खूब पैसा। अब देखो यहाँ पे एक तरफ तो इस सिचुएशन कैसी थी, फटे पुराने कपड़े इंसान यूज करता और वहां से खूब वैभव, खूब प्रॉस्पेरिटी उसके पास आ गई। इसका मतलब from extreme poverty to great wealth, इसका मतलब हो गया फ्रॉम एक्सट्रीम पावर्टी, बहुत ज्यादा गरीबी से, from extreme poverty to great wealth, गरीबी से एकदम बहुत सारा पैसा आ गया, ठीक है। तो ये एक जर्नी हो गई गरीबी से अमीरी तक। बच्चों हिट द सैक, सैक मतलब बोरी होता है ना। अब पहले के टाइम पे अच्छे अच्छे गद्दे तो होते नहीं थे, तो भाई लोग कहाँ सोते थे? बोरी या फिर भूसे से भरी हुई बोरी हो गई है ना, उस पर सोते थे, उस पर लेट जाते थे सोने के लिए। तो यहीं से आप मीनिंग निकाल सकते हो गो टू बेड। इसका मीनिंग ही क्या है? इसका मीनिंग है गो टू बेड, सोने जाना। आंसर हो गया। इतना थक गए थे हम कि we were ready to sleep, हम सोने के लिए रेडी थे। मतलब अच्छा एक बात बताओ, पूरे दिन में अगर व्यक्ति बहुत थक जाता है, है ना, पूरे दिन में व्यक्ति बहुत थक गया, तो शाम के सात आठ बजते बजते व्यक्ति क्या कहेगा, बस बहुत हो गया, आज के लिए बहुत हो गया। इट मीन्स, अच्छा यहाँ पे ना हिट द सैक की जगह हे भी हो सकता है, ये थोड़ा ध्यान रखना, सैक भी होता है और हे भी होता है, दोनों में से कुछ भी आ जाए मीनिंग सेम होगा। तो क्या व्यक्ति ये कह सकता है I call it a day, I call it a day, call it a day का मतलब क्या हो गया, आज के लिए बहुत है, बस अब नहीं कर सकता मैं और काम, है ना। अब व्यक्ति को सोना है तो सोने से रिलेटेड देखो, अगर आपके पास वर्ड आता है फोर्टी विंक्स, विंक का मतलब होता है बच्चों पलक झपकना, ठीक है, पलक झपकना, इट मीन्स इसका मीनिंग है शॉर्ट स्लीप, इसका मीनिंग ये है छोटी सी नींद लेना, अ शॉर्ट स्लीप, जिसको आप क्या कहते हैं, आप इसको हैव अ सिएस्टा भी कह सकते हैं, हैव अ सिएस्टा, ठीक है, आप इसको कैट नैप भी कह सकते हैं, बहुत छोटी सी नींद, झपकी जिसको आप कहते हैं, जनरली दिन में ली जाती है, ठीक है, तो हैव अ सिएस्टा भी कह सकते हैं, कैट नैप भी कह सकते हैं। डन, आंसर हो गया फोर। चलो बच्चों एक काम करते हैं, देखो मेरा पूरी तरीके से अभी फिलहाल क्योंकि टाइम कम है अपने पास, तो पर्पस मेरा ये है कि इन पेपर के थ्रू अपन जितना डीपली पढ़ सकते हैं पढ़ लें, है ना। और इसी वजह से मैं अब ऑलरेडी आपकी पीपीटी में वर्ड्स लिख के रखती हूँ ताकि टाइम कम लगे। अब ये गेट इनटू डीप वाटर है, जिसका मतलब है परेशानी में होना, be in a tight corner परेशानी में होना। तो अब वाटर है तो वाटर से रिलेट करते हैं। इन हॉट वाटर का मतलब भी होता है परेशानी में होना। Throw cold water on somebody और समथिंग, कोई व्यक्ति एकदम गर्म जोशी से आता है, एनर्जेटिक है, बता रहा है कि मेरी ये प्लानिंग्स है, अब मैं ये करूंगा वो करूंगा, और आपने कहा तू तेरे से नहीं होगा रहने दे, आपने क्या करता कर दिया, उसका एंथुसियाज्म, उसके एनर्जी को लो कर दिया, है ना, उसके आ, उसको डिस्करेज कर दिया। तो आपने क्या कर दिया, डिस्करेज समवन, उसके करेज को, उसके बोल्डनेस को कम कर दिया, ठीक है, एनर्जी को कम कर दिया। Throw caution to the wind, अब थ्रो है ना, थ्रो को थ्रो से कनेक्ट करो। Throw caution to the wind को अपन कैसे याद कर सकते हैं, कॉशन का मतलब क्या है भाई, सावधानी, है ना। आप बहुत सावधान रहते हैं कि बिजनेस स्टार्ट नहीं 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 करना, बहुत रिस्की है, गाड़ी चलाना सीखना नहीं नहीं सीखना, बहुत रिस्की है, है ना। किसी भी काम को, शेयर मार्केट में पैसे लगाना नहीं, बहुत सावधानी रखते हो कि नहीं रिस्की है, नहीं लगाना। अब आपने कहा कि बहुत हो गया, कब तक डरता रहूंगा, तो आपने सावधानी को फेंक दिया हवा में, ऐसे याद कर लो, आपने सावधानी को हवा में फेंक दिया, मतलब अब आपने डेंजरस चीजों को, रिस्की चीजों को करना शुरू कर दिया। It mean stop being careful, अब आपने केयरफुल रहना बंद कर दिया, बिंदास आप अब कुछ भी करने लगे हैं, तो स्टार्ट डूइंग समथिंग रिस्की और डेंजरस, ठीक है। अब वाटर है तो फिश आउट ऑफ वाटर, अब मछली को पानी में अच्छा लगता है, आप उसको पानी से बाहर निकाल दोगे तो उसको अनकंफर्टेबल महसूस होगा। तो एक व्यक्ति जिसको पार्टीज में जाना बिल्कुल पसंद नहीं, वो ये कह सकता है कि I was feeling just like a fish out of water in that grand party, उस इतनी बड़ी पार्टी में मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, तो फीलिंग अनकंफर्टेबल। एंड ऑड और क्वेर फिश, ऑड और क्वेर का मतलब होता है स्ट्रेंज, स्ट्रेंज मतलब बिजार, पिक्यूलियर, आइडियोसिंक्रेटिक, फ्रीकिश, एक्सेंट्रिक, ये सारे वर्ड्स हैं अजीब के लिए, ठीक है। जिसका मतलब ही क्या है, एक अजीब व्यक्ति। जैसे आपने कहा कि वो इतनी भरी गर्मी में उसने मफलर भी पहन रखा है, ग्लव्स भी पहन रखे हैं, इतनी मोटी जैकेट पहन रखी, कितना अजीब व्यक्ति है, तो आप कह सकते हैं क्वेर फिश या odd fish.
ठीक है। To have a bigger और other fish to fry, it means to have more important और इंटरेस्टिंग वर्क टू डू। कोई मेरे पास किसी काम को लेकर आया, मैंने कहा अभी मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है, मेरे पास अभी ज़्यादा ज़रूरी काम है, बच्चों के 9 तारीख से एग्जाम आ रहे हैं, तो आई हैव अदर और bigger fish to fry, I am so sorry, I can not deal with it right now. ठीक है, तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट ईडियम्स हैं, इनको आप देख लें एक बार। आंसर हमारा हो गया। चलो अब क्योंकि फिश पढ़ रहे थे अपन, तो ड्रिंक लाइक अ फिश का मतलब क्या है? बहुत ज्यादा शराब पीना, to drink too much alcohol. और जिसको बहुत ज्यादा शराब की क्रेविंग होती है, सनक होती है, उसको क्या कहेंगे आप? Dipsomania, extreme and uncontrollable desire for alcohol. और जो बिल्कुल भी शराब नहीं पीता उसके लिए टी टॉटलर वर्ड है, person who does not drink alcohol. ठीक है, तो ये सारे वर्ड्स एक साथ याद रखेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है in a split second. Split second का मतलब होता है in a very short time, in a very short period of time, बहुत जल्दी से, ठीक है, बहुत थोड़ी सी देर में, in a split second her dash reaction kicked in का मतलब होता है come into effect, come into effect, किसी काम का अमल हो जाना, ठीक है। एज शी स्विफ्टली, स्विफ्टली मतलब क्विकली, जल्दी से, जल्दी से reached out to catch the falling glass. अब किसी को दिख रहा है कि ये ग्लास गिरने वाला है, तो उसके अंदर एकदम रिएक्शन कैसा आएगा, सोच समझ के आएगा, ये बिल्कुल नेचुरल, नेचुरल रिएक्शन आएगा। तो उसका रिएक्शन नेचुरल था, ठीक है, ठीक है, और वो क्विकली दौड़ी कहाँ की ओर, फॉलिंग ग्लास की ओर, उसको कैच करने के लिए। तो देखो श्रूड और इंसाइटफुल, इन दोनों का ही मतलब क्या है, श्रूड और इंसाइटफुल दोनों का मतलब है बहुत ही ज्यादा वाइस, चालाक, ठीक है, वाइस और चालाक। इट मीन्स बहुत ज्यादा सोच समझ के ये लोग काम करते हैं, ठीक है, डीप अंडरस्टैंडिंग होती है, श्रूड और insightful showing deep understanding in something, ठीक है। अब देखो वॉलंटरी क्या होता है, स्वैच्छिक होता है। वॉलंटरी तो होता है स्वैच्छिक, मतलब कैसा, ऑप्शनल है। जो वॉलंटरी है ना वो ऑप्शनल है, वोलिशनल है, डिस्क्रिशनरी है, ऑप्शनल है, वोलिशनल है, ठीक है, और डिस्क्रिशनरी है। चलो अब ये तो क्या है, ये तो इच्छा पर है। अगर हम इसके ऑपोजिट की बात करें तो कंपलसरी हो जाएगा, बाध्यता है, वो कंपलसरी है और ऑब्लिगेटरी है, ये इसका ऑपोजिट हो जाएगा, ठीक है, वॉलंटरी का ऑपोजिट हो जाएगा कंपलसरी और ऑब्लिगेटरी, ठीक है, वोलिशनल और डिस्क्रिशनरी इसके सिनोनिम्स हो जाएँगे। अब देखते हैं हम इंस्टिंक्टिव। इंस्टिंक्टिव का मतलब होता है बहुत ही इंपल्सिव और स्पॉन्टेनियस, नेचुरल, ठीक है, ये हो गया नेचुरल, नेचुरल है और स्पॉन्टेनियस है, ठीक है, मतलब कुछ सोचा विचारा नहीं, एकदम नेचुरल रिएक्शन आया, इंट्यूटिव और इम्पल्सिव भी कहेंगे इसके लिए आप, इसी के लिए इम्पल्सिव भी हो जाएगा और इंट्यूटिव भी हो जाएगा। ठीक है, आंसर तो हमारा हो गया बच्चों कि इन अ स्प्लिट सेकंड हर कैसा इंस्टिंक्टिव रिएक्शन, एकदम सडन रिएक्शन था कि वो गिरते हुए ग्लास की ओर दौड़ी उसको कैच करने के लिए। ठीक है, श्रूड और इंसाइटफुल है जो डीप अंडरस्टैंडिंग शो करते हैं किसी चीज के लिए। देखो यहाँ पे कुछ वर्ड्स, जो इंसाइटफुल है शोइंग डीप अंडरस्टैंडिंग, तो वो कैसे हैं भाई, बुद्धिमान है ना, समझदार है, तो वाइस है, सेगेशियस है, जुडिशियस है, श्रूड, एस्ट्यूट, सेपियंट, परसिपिएंट, सब चालाक, धूर्त और स्मार्ट के लिए आते हैं, कनिंग के लिए। थॉटफुल तो है ही, ठीक है, बहुत सोच समझ के काम करते हैं, विजनरी भी है, समझदार है, पर शाने होते हैं, ठीक है, बहुत ज्यादा सयाने हो गए, चालाक हो गए ऐसे लोग। प्रोफाउंड, प्रोफाउंड, प्रोफाउंड नॉलेज है किसी को किसी चीज की, तो डीप अंडरस्टैंडिंग है। फार साइटेड, दूरदर्शिता रखता है तो समझदार है, बेवकूफ नहीं है, डम नहीं है, स्टूपिड नहीं है, फेचुअस नहीं है। पढ़े थे अभी वो सारे वर्ड्स, लूनेटिक वर्ड पढ़ा था, है ना। फार साइटेड है, दूरदृष्टि रखते हैं। पर्सपिकेशियस है, समझदार है, ठीक है। अब देखो पर्सपिकेशियस से आप जरा दो वर्ड्स कनेक्ट करो, ये तो है पर्टिनेशियस और ये है प्रिकेरियस। दोनों वर्ड्स पी से स्टार्ट होते हैं, मिलते जुलते हैं। ये पर्सपिकेशियस है, ये पर्टिनेशियस है, ये प्रिकेरियस है। जो पर्टिनेशियस है ना, ये टीनेशियस है, डिटरमिन्ड है, हार नहीं मानते, तो ये टीनेशियस है, डिटरमिन्ड है, इंडिफेटिगेबल और रिजोल्यूट है, दृढ़ निश्चयी है। और ये प्रिकेरियस है, प्रिकेरियस मतलब dangerous, dangerous, hazardous, perilous, menacing, threatening, वो सारे वर्ड्स आ जाएंगे। ट्रीचरस, ठीक है। ट्रीचरस का दूसरा मीनिंग क्या था, धोखेबाज। जो धोखेबाज है वो क्या है, डिस, आ, आपका डिसलॉयल है, ठीक है, और सटरफ्यूज धोखा देता है, और आपका एडल्ट्रस हो जाएगा, है ना, एडल्ट्रस है, तो आप ये देख सकते हैं एडल्ट्री से बना है वो एडल्ट्रस वर्ड, ठीक है। और एडल्ट्रेशन इन फूड का मतलब क्या था, मिलावट खाने में, ठीक है। ऐसे एक के बाद एक के बाद एक बहुत सारे वर्ड्स याद कर सकते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Ramita has decided to forsake, forsake word अभी अभी आपने पढ़ा था ना वही अबैंडन के केस में, फोरसेक वर्ड पढ़ा था अबैंडन के केस में, पहले लिख लिए थे forsake, abandon, relinquish, give up, desert सारा, है ना। तो Ramita has decided to forsake her participation in college activities until she improved her scores. करना क्या है, अबैंडन वर्ड है, अबैंडन का सिनोनिम अभी अभी तो पढ़ लिया, आंसर क्या हो जाएगा, फोरसेक, ठीक है, आंसर हो गया आपका फोरसेक। जो इम्प्रूव्ड है बच्चों, वो इम्प्रूव्ड है, वो एडवांस है ना, जो इम्प्रूव्ड है वो एडवांस्ड है, और आप कह सकते हैं एमिलियोरेटेड है, एमिलियोरेटेड है। डिसाइडेड मतलब आपने निर्णय ले लिया है, और पार्टिसिपेशन मतलब भागीदारी हो गया, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The two brothers dash when their father died. अब ये दोनों भाइयों ने क्या किया? आपके पास एक फ्रेजल वर्ब है fell down, fell out, got the sack और look down upon. Fell down का मतलब सिंपली है, इसका मतलब तो गिर जाना, ठीक है, इसका मतलब है गिर जाना। और ये सेकंड फॉर्म है, फॉल आउट है टू हैव एन आर्ग्यूमेंट और disagreement, to have an argument और disagreement, specially that can cause ending a relation, ठीक है, कोई डिस्प्यूट होना, कोई आर्ग्यूमेंट होना, डिसएग्रीमेंट, असहमति होना, है ना। और गेट द सैक का मतलब होता है भाई डिसमिस कर देना जॉब से, डिसमिस और फायर, डिसमिस और फायर फ्रॉम द जॉब, ठीक है, जॉब से निकाल देना, ओके। और लुक डाउन अपॉन का मतलब है किसी को डिसडेन, नीचा दिखाना, डिसरेस्पेक्ट करना, डिसडेन हो गया और डिसरेस्पेक्ट हो गया, किसी को अपमानित करना, नीचा दिखाना, ठीक है। तो भाई सेंटेंस के अकॉर्डिंग आप कह रहे हैं ये दो भाई dash when their father died, जब उनके पिताजी की मृत्यु तो दोनों भाई गिर गए क्या? नहीं। उनके बीच में आर्ग्यूमेंट होने लगे, डिसएग्रीमेंट होने लगे, यस, ठीक है। नौकरी से निकालने की कोई बात नहीं हो रही और नीचा दिखाने की भी कोई बात नहीं हो रही। आपने कहा कि my friends always look down upon me because I belong to a poor family, ठीक है, क्योंकि मैं गरीब परिवार से बिलोंग करता हूँ। बच्चों एक चीज थोड़ा सा देखना, अगर आपको कहीं ऐसा दिखता है ना फॉल आउट एक साथ, ये जो फॉल आउट एक साथ दिखता है ना, ये नाउन है, ठीक है। और इस केस में फॉल आउट का मतलब होता है दो, पहला तो मीनिंग होता है इसका, पहला तो होता है प्रभाव या परिणाम, कॉन्सिक्वेंसेस, किसी चीज के प्रभाव या परिणाम, है ना। और दूसरा इसका मतलब होता है डेंजरस वेस्ट, डेंजरस वेस्ट जो हवा में रहते हैं, इन द एयर, ठीक है। यूजुअली आप कह सकते हैं कि भाई आफ्टर अ न्यूक्लियर एक्सप्लोजन या किसी ऐसी चीज के बाद में हवा में जो डेंजरस वेस्ट रह जाता है उसको फॉल आउट कहेंगे, ठीक है। आंसर हमारा हो गया है यहाँ पे ये वाला, ठीक है, to leave, to have an argument और डिसएग्रीमेंट। अब देखो किसी को नौकरी से निकालने के लिए अपने पास दो इडियम्स और हैं, to give someone the push, ठीक है, इसको यहाँ देखें, to give someone the push, यहाँ पर आया है ना आपका, ये आया ना यहाँ पे डिसमिस कर देना। और दूसरा, दूसरा आप देखेंगे give someone the big E, to give someone The big E, big E, इन दोनों का ही मतलब है नौकरी से निकाल देना, डिसमिस कर देना, डिसमिस कर देना या रिजेक्ट कर देना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। One of my best friends are here. बच्चों यहाँ जो गलती है देखो, ये जो वन है इसके बाद ऑफ है, यहाँ पर नाउन कैसी आती है भाई, प्लूरल। वन ऑफ के बाद नाउन प्लूरल आती है, लेकिन ये जो वर्ब की जगह है ना बच्चों, ये वर्ब फॉलो करनी चाहिए इसको। इस वन के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या आना चाहिए, इज। भाई आप क्या कहते हो, मैंने कहा मेरा एक दोस्त लंदन में रहता है, तो मेरे दोस्त मान लो बीस हैं, उनमें से एक ही तो लंदन में रहता है, तो इसके लिए आप क्या लिखोगे, वन ऑफ माय फ्रेंड्स। अब क्योंकि दोस्त मेरे बहुत सारे हैं इसलिए यहाँ तो फ्रेंड्स आएगा, और उनमें से एक ही लंदन रहता है तो one of my friends lives आएगा। अगर यहाँ लिव लिख दिया तो गलत हो जाएगा, लिव्स इन लंदन, कि मेरा एक दोस्त लंदन में रहता है। इस हिसाब से आंसर हो जाएगा। देखो वन ऑफ माय बेस्ट है, बेटर होगा नहीं, बेटर होगा नहीं, one of my best friend होगा नहीं, one of my best friends is here. Next question है, we should not discriminate against people who are different from us. तो बच्चों डिस्क्रिमिनेट का मतलब होता है ना भेदभाव करना, भेदभाव करना मतलब व्यक्ति कैसा है, बायस्ड है, ठीक है, बायस्ड है, भेदभाव करता है, ओके, प्रिजुडाइज्ड है। डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं ना, इसका क्या चाहिए था आपको, अप्रोप्रिएट सिनोनिम, तो आप डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, उनमें भेदभाव कर रहे हैं, अलग अलग आंक रहे हैं उनको। डिवाइड, पार्ट और सिवर तीनों का सेम मीनिंग होता है बच्चों। डिवाइड कर देना मतलब कट समथिंग इन पीसेस, बांट देना, तीनों का मतलब होगा to cut something in pieces, बांट देना, काट देना, ठीक है। ये एक थोड़ा वर्ड देखना, ये है S E V E R, sever, और अगर आप ये वाला वर्ड देखते हैं उसमें एक ई और आता है लास्ट में, सीवियर। जो सीवियर है वो कैसा है, स्ट्रॉन्ग है, अक्यूट है ना, बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, अक्यूट है, डायर है, एक्सट्रीम है। जैसे आपने कहा I have severe headache today, आज मेरे बहुत दर्द है, तो स्ट्रॉन्ग, एक्सट्रीम। आप कह सकते हैं डायर नीड, मतलब बहुत ज्यादा नीड है, एक्सट्रीम पावर्टी, तो आप कह सकते हैं severe poverty, severe shortage of poverty या अक्यूट पावर्टी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, the teacher asked the students to dash electricity by switching off, by switch off करके lights when they left the room. क्या करेंगे, टीचर ने स्टूडेंट्स को इलेक्ट्रिसिटी को क्या करने को कहा, सेव, बचाने को कहा। डिपॉजिट, रेस्क्यू और रिटेन थोड़ी, डिपॉजिट नहीं, रेस्क्यू मतलब, रेस्क्यू मतलब किसी को किसी बैड सिचुएशन से बचाना, रेस्क्यू करना, एस्केप करना, ठीक है। और रिटेन का मतलब होता है बनाए रखना, बनाए रखना मतलब कंटिन्यू, कंटिन्यू हो गया, सस्टेन हो गया, ठीक है, आंसर हो गया आपका same. This book provides an unrestrained, unrestrained account of the natural resources in India. तो बच्चों देखो यहाँ पर एक वर्ड आपको दिखेगा लिमिटेड, है ना, और अगर बात करूँ रिस्ट्रेन्ड, रिस्ट्रेन्ड भी लिमिटेड है और ये भी लिमिटेड है, तो ये लिमिटेड है उसका ऑपोजिट ये हो गया, ये लिमिटेड है ये रिस्ट्रिक्टेड है, तो ये क्या हो जाएगा भाई, इमॉडरेट, अन, अन, ये हो जाएगा इमॉडरेट, इमॉडरेट है, है ना, अनकंट्रोलेबल है, कोई बाउंडिंग नहीं है तो बाउंडलेस है, है ना, और अनशैकल है। इन सब का मतलब क्या है भाई, लिमिटलेस, अनशैकल, बाउंडलेस, कोई लिमिट नहीं है, अनशैकल्ड हो गया, ठीक है, अनशैकल्ड। अब मान लीजिए हम कहते हैं कि भाई वो तो फला फला व्यक्ति जो है, माय अंकल, मेरे जो अंकल हैं वो इमॉडरेट ड्रिंकिंग करते हैं, मतलब अनकंट्रोलेबल, कोई लिमिट ही नहीं है। तो अनरिस्ट्रेन्ड, अनरिस्ट्रेन्ड का मुझे क्या चाहिए भाई, इंप्रूव करना है इसको। ये सब क्या है, अनकंट्रोलेबल, लिमिटलेस है। एग्जॉस्टिंग का मतलब होता है बच्चों कुछ ऐसा जो थकाने वाला है, जो मुझे एग्जॉस्ट कर देगा। मान लो मैंने कहा कि वो तीन घंटे की मूवी थी बट बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, इंटरेस्टिंग ही नहीं थी, तो उसने मुझे एग्जॉस्ट कर दिया, मैं थक गई, तो क्या है वो चीज़, बोरिंग है, बोरिंग है। कोई किताब कैसी है भाई, सोमनोलेंट है, बोरिंग है, कैसी है, टायरिंग है, ठीक है, मोनोटोनस है, बिल्कुल भी एक्साइटिंग नहीं है, मोनोटोनस है। इस, इस केस में आप देख लेंगे, जो, जो भी चीज़ एग्जॉस्टिंग है वो मुझे थकाने वाली है, सोमनोलेंट है, बोरिंग है, ठीक है। एग्जॉस्टिव, ये थोड़ा देख लेना, ये एग्जॉस्टिंग है और ये एग्जॉस्टिव है, ठीक है, ये एग्जॉस्टिव है। जो एग्जॉस्टिव है बच्चों वो क्या है, संपूर्ण, पूरा। जो एग्जॉस्टिव है, मैंने कहा कि इस किताब में आपको इस, अ, क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड सारी चीजें मिल जाएगी, तो मतलब including each and every detail. तो वो, वो किताब या वो रिकॉर्ड कैसा हो गया, एग्जॉस्टिव हो गया। तो क्या आप इसको कहेंगे कि ये कॉम्प्रिहेंसिव है? ये कॉम्प्रिहेंसिव है। अब ये कॉम्प्रिहेंसिव है तो ये कंप्लीट है, इसलिए आप उसको क्या कहेंगे भाई, एग्जॉस्टिव कहेंगे, है ना, क्योंकि वो एग्जॉस्टिव है तो आप कह सकते हैं कि वो थरो है, थरो है और एक्सटेंटिव है, एक्सटेंसिव, सॉरी एक्सटेंसिव है, है ना। अब यहाँ पर इसका उल्टा देखो, एक बात बताओ, मैंने कहा कि इस किताब में तो संपूर्ण जानकारी है क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड, लेकिन ये जो किताब है छोटी सी, इसमें ऊपर ऊपर से ही है, not detailed, not deep and not thorough, detail में नहीं है सब कुछ। तो बताओ कैसा हो जाएगा अगर मैं इसके ऑपोजिट की बात करूं, वो हो जाएगा आपका सुपरफिशियल। सुपरफिशियल है, ऊपर ऊपर से सुपरफिशियल है तो कैसा है भाई, स्केची है, स्केची है, पेरीफेरल है, पेरीफेरल है और कर्सरी है, ऊपर ऊपर से, नॉट डीप, है ना। और क्या है, शैलो है, शैलो गहरा नहीं है, ऊपर ऊपर से है, ठीक है। ये सारे वर्ड्स हो जाएंगे, not detailed and not thorough. जो एक्सेसिव है बच्चों वो बहुत ज्यादा है, ये क्या है, टू मच। जो एक्सेसिव है ना वो बहुत है, टू मच है, जरूरत से ज्यादा है, तो ये एक्स्ट्रा है, इसलिए आप क्या कह सकते हैं, ये रिडंडेंट है। अब जो रिडंडेंट है वो कैसा है, सरप्लस है। जो सरप्लस है बच्चों वो कैसा है, सुपरफ्लुअस है। सुपरफ्लुअस, सुपरफ्लुअस मतलब जरूरत से ज्यादा, एक्स्ट्रा है, जरूरत नहीं थी उसकी, तो वो कैसा है भाई, एक्स्ट्रा है, सरप्लस में है। ध्यान दो, ये सुपरफ्लुअस है, जरूरत से ज्यादा, ये सुपरफिशियल है, ऊपर ऊपर से, है ना। तो फिर सुपर सिलियस क्या होगा, सुपरसिलियस होता है घमंडी, एरोगेंट। तो फिर egoist, egotist, arrogant, conceited, imperious, impertinent, ये सारे वर्ड्स आ जाएंगे इसमें आपके घमंडी, ठीक है, मिलते जुलते से वर्ड्स हैं। मुझे क्या चाहिए था, this book provides an unrestrained account, या फिर आप कहेंगे इसमें एग्जॉस्टिव अकाउंट, ठीक है, एग्जॉस्टिव अकाउंट, संपूर्ण जानकारी थी उसमें नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में, इसलिए आंसर हो जाएगा यहाँ पे एग्जॉस्टिव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the truth was revealed in the interrogation. भाई जो इंटरोगेशन हुई थी, पूछताछ हुई थी, उसमें सच्चाई बाहर आ गई थी। रिवील्ड मतलब क्या हो गया, डिस्क्लोज्ड, डिस्क्लोज, जानकारी बाहर आ गई थी। एंटोनिम बताना है, तो इसका एंटोनिम कंसील्ड हो गया। जो कंसील्ड है वो क्या है, डिस्गाइज है, कैमोफ्लेज है, कैमोफ्लेज है, डिस्गाइज है, छुपा हुआ है ना, डिस्गाइज। अच्छा देखो, ये रिवील्ड है, डिस्क्लोज्ड है, तो ये क्या हो गया, कॉन्स्पिक्यूअस। कॉन्स्पिक्यूअस का मतलब होता है नोटिसेबल, कॉन्स्पिक्यूअस इज नोटिसेबल। ये क्या हो जाएगा, इनकॉन्स्पिक्यूअस। ये इनकॉन्स्पिक्यूअस है, क्यों, क्योंकि ये हिडन है, ये हिडन है तो ये क्या हो गया, इम्प्लिसिट हो गया। ये इम्प्लिसिट है तो ये क्या हो गया, एक्सप्लिसिट हो गया, क्योंकि उजागर कर दिया गया है पूरा, ठीक है, दिख रहा है सबको, ठीक है। देखो ये हो गया ना, जो रिवील्ड है वो एविडेंट है, तो एविडेंट इसका सिनोनिम हो गया, जो दिख रहा है साफ साफ, क्लियर है, ऑब्वियस है, ओके। जो एविडेंट है वो क्लियर है, ऑब्वियस है। और वर्ड्स फाउंड, फाइंड की सेकंड फॉर्म है, और डिक्लेयर आपने किसी चीज को घोषित किया है, तो आंसर तो हमारा पहले ही हो गया कंसील्ड। इसे इडियम्स याद करते हैं दो, स्पिल द बीन्स हमने पढ़ा भी है पहले, स्पिल द बीन्स, आप स्पिल द बीन्स याद कर लें, और या फिर दूसरा let the cat out of the bag, जिसका मतलब क्या होता है? टू रिवील अ सीक्रेट, ठीक है, जानबूझ के या फिर रेकलेसली, लापरवाही से किसी सीक्रेट को किसी सीक्रेट को डिस्क्लोज कर देना, बाहर निकाल देना, ठीक है। इसका ऑपोजिट भी होगा हमारे पास, keep something under one's hat. अगर आपके पास ईडियम है keep something under one's hat, इसका मतलब होता है to keep something, to keep something secret. ये इसका ऑपोजिट हो गया। ऊपर तो आपने क्या करा, इन दोनों में सीक्रेट को रिवील कर दिया, कोई इन्फॉर्मेशन किसी को बता दी, और यहाँ पर to keep something under one's hat का मतलब है किसी चीज को सीक्रेट बनाए रखना, ठीक है, किसी चीज को सीक्रेट बनाए रखना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। We should desecrate our national flag. बच्चों डेसिक्रेट का मतलब होता है treat without respect, to treat without respect. अब अगर हम किसी चीज को विदाउट रेस्पेक्ट ट्रीट कर रहे हैं तो हम निरादर कर रहे हैं, तो we should desecrate our national flag थोड़ी, इसका मुझे क्या चाहिए एंटोनिम, हमें उसका अपमान थोड़ी करना है नेशनल फ्लैग का, है ना। इसके लिए हमारे पास वर्ड्स हैं डी ग्रेड है, प्रोफेन है, ये सब अपमान करने के लिए आते हैं। डी ग्रेड हो गया, प्रोफेन है, ठीक है, डिसरेस्पेक्ट करना, और सैक्रिलेज, सैक्रिलेज है, ब्लास्फेमी है, इनसे आप एडजेक्टिव बना सकते हो, यूएस लगा दो, सैक्रिलेजियस हो जाएगा और ब्लास्फेमस हो जाएगा, है ना। और डी फाइल, वेंडलाइज, डी फाइल हो गया और हो गया वेंडलाइज, इन सभी का मतलब है डिसरेस्पेक्ट करना, ठीक है, अपमानित करना। अब इंटीग्रेट, इंटीग्रेट का मतलब तो जोड़ना होता है, इंटीग्रेट इज जोड़ना। जोड़ने के लिए हमारे पास वर्ड्स हैं कंबाइन है, इनकॉर्पोरेट है, अमेलगेमेट है, ठीक है, इनकॉर्पोरेट, कंबाइन, ठीक है, अमेलगेमेट, असिमिलेट, इन सब का मतलब है जोड़ना, ओके। देखो सैंक्टिफाई का मतलब है to make something holy and pure, किसी चीज को पवित्र बनाना, उसके लिए हमारे पास कॉन्सीक्रेट वर्ड है, इसका सिनोनिम हो जाएगा पवित्र बनाना, ठीक है। वायलेट तो उल्लंघन करना हो गया, जिसके लिए इन्फ्रिंज, कॉन्ट्रावीन, इन्फ्रिंज हो गया, कॉन्ट्रावीन हो गया, ट्रांसग्रेस हो गया, उल्लंघन करना, ठीक है। तो कॉन्ट्रावीन, ट्रांसग्रेस ये सब हो जाएंगे। डैमेज वही डिटीरियोरेट करना, पहले भी आया था ये वर्ड अभी, डिटीरियोरेट, डैमेज करना, ठीक है, डिटीरियोरेट। बच्चों तोड़ फोड़ के लिए अपने पास वर्ड है ना वैंडलिज्म। वैंडलिज्म मतलब तोड़ फोड़ कर दी, बसें तोड़ दी, दुकानें तोड़ दी, इस तरह से, है ना। तो वैंडलिज्म का मतलब है तोड़ फोड़ करना। और इसी के लिए मिलता जुलता मीनिंग देने वाला वर्ड हमारे पास है सेबोटेज। दोनों का ही मतलब है intentionally damaging personal property of somebody, जो आपसे बिलोंग नहीं करती है। वैंडलिज्म, सेबोटेज दोनों का मतलब है तोड़ फोड़, ठीक है, मतलब डैमेज कर दिया आपने चीज़ों को, डिटीरियोरेट कर दिया। मुझे डेसिक्रेट का, देखो डेसिक्रेट का एंटोनिम चाहिए था, तो कॉन्सिक्रेट, डेसिक्रेट दोनों एक दूसरे के एंटोनिम है। और सैंक्टिफाई पवित्र बनाना, किसी चीज को आदर देना, तो we should sanctify our national flag, हमें उसका निरादर नहीं करना, उसको होली बनाना है, पवित्र बनाना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The Privacy Shield establishes a process to allow companies to transfer consumer data from European Union countries to the United States in compliance in EU law. भाई in compliance ये एक आपका फ्रेज है, in compliance with होता है। In compliance with means it means according to, ठीक है, as per the law, as per the rule, authority, conformity और agreement, तो in compliance with होता है। This will sound weird but bear with me. यहाँ पे आपको करेक्ट स्पेलिंग देखनी है। देखो वायर्ड तो वो आपकी इलेक्ट्रिक वायर होते हैं, उस केस में आप यूज करोगे, ये आएगा नहीं कि this will sound, यहाँ वियर्ड अजीब के सेंस में यूज हो रहा है, स्ट्रेंज, है ना। और बियर ड्रिंक होती है, ठीक है, वो आपसे पूछ रहा है इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड कौन सा है इसमें, ठीक है, इसको आपको करेक्ट लिखना है। तो वियर्ड की सही स्पेलिंग हो जाएगी ये वाली। जो वियर्ड होता है वो स्ट्रेंज होता है, जो वियर्ड है वो स्ट्रेंज है, ठीक है, एक्सेंट्रिक है, ये सब हमने वोकैब की क्लास में देखे हैं। फ्रीकिश है, ठीक है, बिजार है, है ना, और पिक्यूलियर है, और आइडियोसिंक्रेटिक है, ये सारे वर्ड्स देख लें, है ना। और बी आई ई आर ये बेसिकली एक मूवेबल फ्रेम होता है, बियर ये एक मूवेबल फ्रेम होता है जिस पर डेड बॉडीज को रखा जाता है, ठीक है, ले जाया जाता है शमशान तक, मूवेबल फ्रेम जिस पर डेड बॉडी को रखा जाता है। ओके, चलो, and last question for today's class is, तो बच्चों last question for today's class is incorrectly spelled word हमें ढूंढना है। Betray, destroy, develop, demolish, इन तीनों की स्पेलिंग सही है। This, this spelling is incorrect, it should be betray. R A होना चाहिए, ई नहीं होना चाहिए, जिसका मतलब है धोखा देना, by giving information to somebody's enemy, धोखा देना, ठीक है, पीठ पीछे छुरा घोंपना। अब डिस्ट्रॉय का मतलब हो जाता है आपका डिमोलिश, डैमेज। डिस्ट्रॉय करना मतलब डिमोलिश, डैमेज कर दिया, नॉक डाउन हो गया, नॉक डाउन, ठीक है, नॉक डाउन भी डिमोलिश के केस में आता है। Pull down, tear down, dismantle, pull down, tear down, dismantle कर दिया। तो अगर किसी वजह से बिल्डिंग या तो अपने आप गिर जाए या उसे गिराया जाए तो ये आप वर्ड्स यूज कर सकते हैं, डिसमेंटल कर दिया, नॉक डाउन कर दिया, पुल डाउन या टीयर डाउन, ठीक है, स्मैश कर दिया। और अभी अभी आपने दो वर्ड्स पढ़े थे, मान लो ऐसे तोड़ फोड़ हो गई तो उसके लिए वर्ड्स अभी अभी आपने पढ़े, I am not writing again, vandalism and sabotage, जिसका मतलब होता है डैमेज कर देना, प्रॉपर्टी को तोड़ फोड़ कर देना, ठीक है। अब इसको हम ऐसे लेते हैं कि अगर मैंने किसी के प्लान्स को डिस्ट्रॉय कर दिया है ना, तो उसके लिए हम ईडियम लेते हैं अपसेट समवन्स एप्पल कार्ट। यहाँ लिख रही हूँ upset one's apple cart, destroy से कनेक्ट करेंगे इसको अभी, ठीक है। दूसरा है cook someone's goose, cook someone's goose, ठीक है। And next is bring to naught, bring to naught, N A U G H T, ठीक है। इन तीनों का ही मीनिंग होता है स्पॉइल वंस प्लान और रुइन। इन तीनों का मतलब होता है स्पॉइल और रुइन वंस प्लान, ठीक है। तो डिस्ट्रॉय से याद करो कि डिस्ट्रॉय कर दिया मतलब स्पॉइल कर दिया, रुइन कर दिया, उसके लिए तीन ईडियम्स आप अलग से याद कर सकते हो इसी वर्ड के साथ, ठीक है। डेवलप, अब कोई चीज डेवलप हो रही है तो वो फ्लोरिश हो रही है, ग्रो हो रही है, बर्जन हो रही है, फूल फल फूल रही है ना, तो फ्लोरिश हो रही है, ग्रो हो रही है, बढ़ रही है, ओके। और डिमोलिश तो ये आ ही गया, देखो सेम डिस्ट्रॉय और डिमोलिश सेम सेंस में दे रहा है। अब जो डेवलप है, डेवलप मीन्स मेक हेडवे, आप याद रखेंगे इसके लिए मेक हेडवे, एक तो ये याद रखेंगे आप ईडियम, ठीक है। और गो ग्रेट गन्स, और दूसरा है गो ग्रेट गन्स, जिसका मतलब होता है प्रोग्रेस, आगे बढ़ना, ठीक है, टू मूव फॉरवर्ड, प्रोग्रेस करना। इसका मीनिंग है मेक प्रोग्रेस और टू मेक प्रोग्रेस और टू मूव फॉरवर्ड, आगे बढ़ना, ठीक है। अब बीट्रे वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे आप काफी वर्ड्स भी याद कर सकते हैं। जैसे बीट्रे धोखा देना by giving information to enemy, किसी दुश्मन को मैंने आपकी कोई सीक्रेट इन्फॉर्मेशन दे दी तो मैंने क्या कर दिया, पहले दो इडियम्स याद करने की कोशिश करो। स्पिल द बीन्स, मैंने कोई सीक्रेट उजागर कर दिया, रिवील कर दिया, और let the cat out of the bag, तो मैंने डिस्क्लोज कर दिया कोई इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो मैंने धोखा दे दिया, deceive, cheat, subterfuge, hoodwink. Hoodwink याद आ रहा है आपको? हुड कैसे, जैसे जैकेट में हुड होता है, जब आप सर्दियों में जैकेट पहनते हैं उस पर हुड होता है जो आप सिर पे लगाते हैं। तो मेले वगैरह में पहले चोर लोग क्या करते थे, उनकी एक ट्रिक होती थी, वो हुड को इस तरह जिसको भी लूटना होता था मेले में, जिसके भी चीज़ों को चुराना होता था, वो हुड उसकी आंखों पे ऐसे ले आते थे। तो जैसे ही आपकी आंखों पे कोई चीज़ आती है अनएक्सपेक्टेडली और सडनली, तो आपकी आंखें ऐसे बंद हो जाती है, विंक, विंक इज पलक झपकाना, और वो चेन चुरा के या पैसा चुरा के या बैग चुरा के भाग जाते थे। तो हुडविंक मतलब आंखों में धूल झोंकना। अब आंखों में धूल झोंकना के लिए देखो हमने पहले पढ़ा भी है, अपना एक ईडियम और है, to pull the wool over one's eyes, pull the wool over one's eyes. अब वूल को कैसे याद कर लो, मान लो हो सकता है कि वो जो हुड थी वो ऊन की बनी होती थी, वूल की, तो pull the wool over one's eyes, मेरी आईज के ऊपर आ गई, मेरी पलक झपक गई और मेरे साथ धोखा हो गया, ठीक है, आंखों में धूल झोंकना। सबटरफ्यूज, डबल क्रॉस कर दिया मैंने, रिवील कर दिया, एक्सपोज कर दिया। इससे कुछ ईडियम याद करो, stab someone in the back, धोखा देना, पीठ में छुरा घोंपना। Bite the hand that feeds one, जो हाथ आपको खिला रहे हैं उन्हीं को काट रहे हैं, मतलब जो आपके लिए अच्छा कर रहा है उसी को धोखा दे रहे हैं। Sell someone down the river, do the dirty on, blow the whistle on, इन सभी का मतलब क्या है, या तो सीक्रेट इन्फॉर्मेशन किसी को दे देना या धोखा देना, ठीक है। तो यहीं पे आज हमारे 25 क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। वन मोर इन्फॉर्मेशन जो कि मैं स्टार्टिंग में भी दे चुकी थी, जित-, जितने भी बच्चे पीडीएफ्स मांग रहे हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उनको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप ले सकते हैं। Thank you so much, take care, study hard.